नमस्कर दोस्तों स्वागत यापका फार्मा रोक्स की यूटूब इच्जू किसने चनल में तो आज की यूडू लेक्चर में हम ऐसे हेल्थ प्रॉब्लेम और उसके सॉलिसन के बारे में बात करेंगे जैसे कि आखों के आसपास जो वो सूजन हो रही है तो यहाँ पर जो आप देख रहे है कि आखों के आसपास का यह जो भाग है वहाँ पर आपको सूजन देखने को मिल रही है फिर दूसरा हेल्थ प्रॉब्लेम हम देखे तो जब भी आप यूरीन करने जाते है तो जो पैसाब है वो काफी ज़्यादा जागदा रहता है मनले कि पैसाब के अंदर जाग आ रहा है या फिर फॉर्म जो होता है ऐसा क्रियेट हो रहा है आपको देखने को मिल रहा है फिर तीसरा प्रॉब्लेम हम देखे तो आपको काफी ज़्यादा थकावट महसूस होती है जोथा प्राब्लेम हम देखे तो आपकी जो स्कीन है वो ड्राइ हो रही है और वहाँ पे इचिंग भी हो रही है तो यह जो सभी सिम्टम से वो इंडिकेट करते है कि chronic kidney disease के विमारी हो सकती है तो सीखते हैं डिटल में यह प्राब्लेम के बारे में और कवर करेंगे यह सब अलग-अलग chapters तो सबसे पहले जानते हैं कि CKD क्या है CKD मतलब कि chronic kidney disease की ऐसा प्राब्लेम कि जिसके अंदर आपकी जो kidney है वो सही से काम नहीं कर रही है तो समझते हैं बीमारी को अच्छे से तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा बेजिक समझा दू कि कीड्नी का काम क्या है तो कीड्नी हमारे सरीर में filter की तरह काम करती है तो वो कौन सी चीज का filter करती है तो blood को filter करती है और blood में से जो भी कोई अलग-अलग waste materials होते हैं, toxins होते हैं और जो extra water होता है, वो हमारे सरीर में से बाहर निकलता है तो CKD के अंदर क्या होता है, कि जब ये kidneys fell होती है तो अच्छे से वो अपना काम नहीं कर पाती, को उनका जो normal function है वो नहीं कर पाती, तो यहाँ पे हम देखते हैं, जो stages से chronic kidney disease के तो सबसे पहला जो stage हम देखे, तो stage 1 की mild functions उसके loss हुए है kidney के कि जिसके अंदर GFR जो होता है, कि जब ये आप proper एक test करवाता है ही GFR का तो वो 90 या फिर उससे ज्यादा आ रहा है, फिर stage 2, जो है mild kidney damage की जिसके अंदर GFR देखने को मिलता है, 6289 जितना ml per minute फिर मालो कि और ज़्यादा kidney खराब हो रही है, तो वो GFR कम होके हो ज़्यादा है 45-59, तो यहाँ पे आप देखे, जैसे जैसे kidneys और ज़्यादा खराब हो रही है आपका GFR जो है, वो काफी ज़्यादा कम हो रहा है तो यह problem को हम CKD करेते, तो आपको ऐसे ही अलग-अलग बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है उनके उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है, तो आप हमारी book भी purchase कर सकते कि जिसके अंदर आप detail में सभी बीमारियों के बारे में सीख पाएंगे, तो यह book को order करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, यह number पे और साथ ही उसका sample भी check कर सकते हैं तब आता है topic पे और समझते हैं कि CKD के reasons वगेरा क्या हैं, कौन से ऐसे reasons हैं कि जिसके करन आपके kidney जो यह खराब हो सकती है, तो सबसे major उसका reason है वो है high BP, high BP यानि कि high blood pressure और साथो साथ diabetes, तो diabetes में भी यह है कि अगर आपका जो sugar level है वो control में नहीं रहता, तो आगे जाके kidneys खराब हो सकती है, फिर जो blood है वो अच्छे से kidneys तक नहीं पहुच पा रहा, मलब कि हमें पता है कि हमारे जो इतने भी अलग-अलग organs है हमारे सरेर के, उनको blood की आवस सेकता होती है, कि उनके तक blood जो हो अच्छे से पहुचना जरूरी है, पर CKD के अंदर क्या होता है, कि kidneys खराब हो जाती है, कि अगर उनके पास blood जो हो अच्छे से नहीं पहुच पा था, फिर kidneys अच्छे से उनका काम नहीं कर पा रही है, और कोई obstruction हुआ है, कि जो urine का outflow जो है, वो prevent करते हैं, मलब कि normal जो हमारा urinary track है, उसमें से urine अच्छे से पास नहीं हो पा रहा, कोई obstruction हुआ ह या फिर जो ureter obstruction हम कहते हैं, तो ये conditions produce हुई है, उसके अलाब हम देखे तो renal artery के अंदर कोई blockage है, तो भी आगे जाके आपकी kidneys खराब हो सकती, जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे कि ये वाला भाग है, artery का है, जो brown is red color का है, और ये वाला जो blue side का जो part है, वो vein का है, पर मान लो कि artery के अंदर किसी जगा पे इस तरह से कोई blockage हो जाता है, तो blockage होने से क्या होता है, कि जो blood है, वो अच्छे से आपकी kidneys तक नहीं पहुच पाता, कि जो oxygen वाला blood होता है, वो kidneys तक सही से नहीं पहुच पाता, और उसके करन ये problem हो सकती है, फिर heavy metal का poisoning हम देखे, फिर fetal development problem से malaria, yellow fever और kidney को कोई directly injury होती है, तो भी ये problem हो सकता है, तो यहाँ पे आप देखो, पूरा एक chart देख लेते हैं कि diabetes के कारण, high blood pressure, heart problem और stroke के कारण, अगर आपको obesity का problem है, family history है, टौबे को consumption आप कर रहे हैं, और age 60 plus है, तो ये सब ऐसे factor से जो affect करते हैं, CKD के लिए, अब symptoms हम देखे, तो जैसे हमने सरुवात में देखा, इस तरह से आपको ठकावत में इसस हो सकती है, weakness कमजोरी, muscles, crème, energy कम हो रही है, और nausea, vomiting जैसा फिल होता है, भूक कम हो जाती है, और numbness जैसा फिल करते हैं, उसे तरह से जो urine आता है, वो जागदार आता है, urine का output कम हो जाता है, एनेमिक हो सकते हैं आप, फिर जो urine है, उसके अंदर blood आ सकता है, या फिर जो urine का color है, वो काफी ज़्यादा dark हो जाता है, urination frequency जो है रात को बढ़ जाती है, और breathing जो है आपके sort हो जाते हैं, तो यह कुछ लक्सन है यह बिमारी के, उसके लब हम देखे तो concentrate करने में difficulty होती है, सोनी में दिखे दिखती होती है, खुजली होती है, skin dry हो जाती है, सूजन आ जाती है, यह वाला portion आप देखे, तो normal है, उसके compare में यहाँ पे आप देखो कि आखो के आसपास आपको सूजन देखने को मिल रही है, जिसको puffy eyes भी हम कहते हैं, और blood pressure उसके कारण बढ़ सकते हैं, और आपको CKD का problem है, तो blood pressure औ निदान कैसे करें, तो सबसे वहले physical examination होता है, कि physically directly आपके जो health care provider से, urologist है या फिर nephrologist है, उसको अच्छे से check करते हैं, urine test यहाँ पे किया जाता है, फिर GFR या खास यहाँ पे निकला जाता है, जैसे हमने सरुआत में भी देखा था, कि GFR जो है वो यह problem के अंदर, दिरी दिरे कम होने लगता है, तो GFR test से काफे ज़्यादा confirm हो जाता है, CKD के बारे में, फिर serum creatinine test भी आप भी किया जाता है, ultrasound scan करके पता लगा जाता है, कि कोई blockage वगर है या नहीं, या फिर वहाँ भी कोई surgeon है, और X-ray या फिर MRI भी की जाती है, kidneys की, जरूत पढ़ने पर CT scan और kidney biopsy, तो ये अलग-अलग diagnosis feature है, कि जिससे हम पता लगा सकते हैं, ये problem के बारे में है, तो अब treatment के बारे में हम देखे, तो सबसे पहले patient को जो वो proper diet देना जरूरी है, physical activity, physically वो थोड़े fit रहे, इसलिए उनको अच्छे से खाना देना चाहिए, proper diet follow करवानी चाहिए, औ और अगर patient को diabetes भी है, तो उस तरह से उसका proper ध्यान रखा जाता है, जिससे उसका sugar level जो है, वो proper manage रहे, और control में रहे, फिर BP का भी problem है, तो BP and diabetes दोनों अच्छे से maintain होना जरूरी है, और अगर patient smoking करता है, तो उसको ये smoking जो है, वो average करने चाहिए, और उसको बंद कर देना चा तो आपको आपका जो weight है, वो maintain रखना चाहिए, अगर आप overweight है, BMI आपका काफी ज़्यादा है, तो try करे कि आप weight loss करे, alcohol consumption कर रहे हैं, तो वो बंद कर दे या फिर उसको limit कर दे, टॉबे को use ना करे, और अच्छी नीद ले, at least 8 गंटे की आपको नीद लेना जरूरी है, त तो अब देखते हैं treatment के options, जो medicines के options के कौन से medicines ये problem में दी जाती है, तो सबसे पहले यहाँ पे हमने एक reason देखा कि blood pressure increase होता है CKD के अंदर, और अगर BP बढ़ ज़्यादा रहता है, तो भी CKD का problem हो सकता है, तो यहाँ पे AC inhibitors, जो वो first choice रहते हैं, ये problem को solve करने के लिए ह तो AC inhibitors drugs हम देखे, तो captopril है, enalepril है और lysinopril वगेरा, prescribe की जाती है ये problem को manage करने के लिए, तो ये दवाईया क्या करती है, जो blood vessels होती है, उनको relax कर देती है, तो relax होने से blood flow जो है वो थोड़ा reduce होता है, और pressure जो हो कम हो जाता है, जैसे constricted blood vessel हो जाती है, तो SMA क्या होता है कि blood pressure जो है वो increase होता है, और यहाँ पर आपका blood pressure down होके फिर से maintain होने लगता है, second option रहता है ARB कि जिसको angiotensin receptor blockers medications कही जाती है, या फिर angiotensin 2 receptor blocker ARB को हम कहीते हैं, या फिर एसी medications की जो angiotensin 2 receptors को block करती है, तो एक second option से blood pressure को reduce करने के लिए CKD के पेशन्ट के अंदर, कि जैसे के अंदर, इर्बे सार्टन है, वाल सार्टन है, लो सार्टन, और टेल मी सार्टन जैसे दवायों के options हमारे पास available है, तो वीडियो के बीच में आपको बता दो कि हमारी book जो available है, उसको आप purchase कर सकते है, book purchase करने की जो link है, वो है, और description box में में ने दी है, pin comment में भी आपको मिल जाएगी, और ये number पे आप हमें WhatsApp भी कर सकते हैं, तीसरा option हम यहाँ पे देखें, तो diuretics का option रहता है, कि अगर patient का जो है वो GFR less than 30 है, तो ऐसे patients के अंदर blood pressure को reduce करने के लिए, ये option बंद है कि जिसके अंदर lessics काफी use की जाती है, कि जिसके अंदर salt content रहता है, furosemide, बुमे टानाइड का भी option रहता है, और torsemide, तो ये होगा है, diuretics का option, और specially loop diuretics सबसे ज़्यादा prefer की जाते हैं, चौश्ता option हम देखे तो phosphate binders का रहता है, कि जो specially prevent करते है, progression of bond disorders, कि जो hyperphosphatemia, कि जो chronic kidney disease, mineral and bond disorder है, या फिर CKD, MBD जिसको का आ जाता है, तो phosphate binders के हम option देखे, तो aluminium chloride रहता है, 300 mg जितना, calcium acetate, calcium acetate 1000 mg का, तो इन में से कोई भी एक, कोई एक जो है वो, prescribe की जाती है patient को, पांच वो option हम देखे, तो erythropoietin का रहता है, कि अगर patient के अंदर anemia produce होता है, उसका जो red blood cellarby से count कम हो रहे है, तो anemia treat करने के लिए, erythropoietin का injections जो वो दिये जादेगे, गर patient को CKD भी है, और साथो साथ ये anemia का problem हो रहा है, फिर जो blood sugar का जो problem है, उसको भी manage करने के लिए, जो anti-diabetic जो दवाईया है, वो patient को दी जादी है, तो detail में आपको anti-diabetic दवाईयों के बारे में सीखना हो, तो आप description box चेक कर सकते हैं, फिर छटा option है vitamin D का, अगर vitamin D की deficiency हो रही है patient को, तो ये medications उसको prescribe की जादी है, तो diabetes के बारे में आपको सीखना हो detail में के कौन सी ऐसे दवाईया की जिससे sugar level manage रहता है, तो आप यहाँ पे click करके मेरा वो video जो है वो देख सकते हैं, तो अगर आपको मेरा ये video अच्छा लगा है, तो ये diabetes वाला video भी अच्छा लेगेगा, तो जरूर से यहाँ पे click करके वो video को देखें, So good luck and all the best!